ओके सो गाइज आज मैं आप लोगों को फिर से एक बार Lightroom के पांच प्रो टिप्स के बारे में बताऊंगा। एंड गाइज इसमें से तीन बहुत ही यूनिक टिप्स होने वाली है। एंड ये जो तीन यूनिक टिप्स है इसके बारे में शायद आप लोगों को किसी ने बताया होगा एंड यूट्यूब में शायद नहीं होगा, ऐसा मुझे लगता है। आप एक बार चेक करके देख सकते हो, अगर आप लोगों को पहले से ही पता है तो कमेंट करके बता सकते हो। वेल गाइस ये जो तीन यूनिक टिप्स है इसके बारे में जानने के लिए आप लोगों को वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। अगर आप वीडियो को पूरा एंड तक देखोगे तभी आप लोगों को पता चलेगा कि वो जो तीन यूनिक टिप्स है वो कौन सा है। वेल गाइस वीडियो बहुत ही औसम होने वाले, वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखना। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना एंड नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Okay so guys tips number one, how to add proper sharpening on your photo. इसके लिए आप लोगों को जाना होगा डिटेल टूल के अंदर एंड यहाँ पर आने के बाद सबसे ऊपर आप लोगों को शार्पनिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि यार शार्पनिंग के बारे में तो हम लोग को पता है, तो ये शार्पनिंग के बारे में क्यों बता रहे हैं। वेल गाइस यहाँ पर एक ट्रिक है जिसको यूज़ करोगे तो आप लोगों को प्रॉपर तरीके से पता चल जाएगा कि आप लोगों को कैसे और कहाँ कहाँ पर शार्पनिंग ऐड करना है। वेल गाइस वो तरीका क्या है वो मैं अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ। वेल गाइस सबसे पहले आप लोगों को शार्पनिंग ऐड करना है, आप लोगों को जितना चाहिए उतना आप लोगों को यहाँ पर ऐड कर लेना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर एट्टी तक इंक्रीज कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे आना है एंड यहाँ पर मैस्किंग करके एक ऑप्शन, इसको आप सिंगल फिंगर से भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन गाइस आप अगर सिंगल फिंगर से यूज़ करोगे तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा कि यहाँ पर प्रॉपर तरीके से मैस्किंग ऐड हो रहा है, कहाँ कहाँ पर ऐड हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। सो गाइस आप लोगों को क्या करना है, डुअल फिंगर यूज़ करना है। वो कैसे, आप लोगों को मैस्किंग ऑप्शन के ऊपर इस तरीके से डुअल फिंगर को ऐड करना है एंड इंक्रीज करते जाना है, ठीक है। इस तरीके से इंक्रीज करते जाना है तो आप लोगों को पता चल जाएगा। यहाँ पर एक देख सकते हो ड्रॉ शेप बन चुका है, तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि कहाँ पर ये जो शार्पनिंग है ये प्रॉपर तरीके से कहाँ कहाँ पर ऐड हो रहा है। सो गाइज आई थिंक आप लोगों को पता चल चुका होगा कि ये जो शार्पनिंग ऑप्शन है इसको आप कैसे यूज कर सकते हो। Okay so guys tips number two. Well guys आप लोगों को पता ही होगा कि Lightroom में हम लोग मैनुअली कोई भी डीएनजी प्रीसेट यूज़ कर सकते हैं या फिर एक्सएमपी प्रीसेट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि Lightroom में हम लोग और आप लोगों की तरह कोई और भी है जो लोग अपना जो खुद का क्रिएटिविटी है उसको अपलोड करता है, यानी उसका जो प्रीसेट्स होता है जो वो लोग एडिटिंग करते हैं उसको Lightroom के अंदर ऐड करता है, अपलोड करता है। तो इसी तरीके से आप वहाँ पर हर दिन डेली नया नया प्रीसेट यहाँ से ढूंढ सकते हो। वो कैसे, आप लोगों को जाना है यहाँ पर डिस्कवर वाला एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है एंड यहाँ पर थोड़ा सा सर्चिंग होगा, उसके बाद आप लोगों को बहुत सारा ऐसा प्रीसेट आप लोगों के सामने आ जाएगा और जिसको आप बहुत ही अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो। नॉर्मली जो प्रीसेट आप यूज़ करते हो उसी तरीके से आप प्रीसेट को यूज़ कर सकते हो। उसके लिए आप लोगों को आना है न्यू में एंड यहाँ पर बहुत सारा आप लोगों को प्रीसेट देखने को मिल जाएगा, यानी जो लोग photo editing किया है उसी फोटो को वो लोग क्या किया है कि ये जो Lightroom एप्लीकेशन है इसके अंदर वो ऐड कर चुका है एंड उसी तरीके से आप भी ऐड कर सकते हो या फिर आप यहाँ से यूज़ भी कर सकते हो एज ए प्रीसेट की तरह। वेल मैं यहाँ पर एक प्रीसेट को यहाँ पर ओपन करता हूँ, एक फोटो को ओपन करता हूँ एंड इसको हम कैसे सेव करेंगे या फिर कैसे यूज़ करेंगे वही मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ। वेल गाइस यहाँ पर जब आ जाएगा ये फोटो तो आप लोगों को ऊपर थ्री डॉट दिख रहा होगा, इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है एंड नीचे सेव प्रीसेट लिखा हुआ है तो इसके ऊपर आप लोगों को जस्ट क्लिक कर देना है। तो ये जो प्रीसेट है वो आपकी डिवाइस में जो Lightroom एप्लीकेशन है वहाँ पर सेव हो जाएगा प्रीसेट वाला सेक्शन में। वेल अभी हम उसको कैसे यूज़ करेंगे, उसके लिए यहाँ पर सिंपली डन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो सेव हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को जाना है एक फोटो ओपन करना, लाइब्रेरी में जाना है, ऑल फोटोज के अंदर जाना है एंड यहाँ पर एक फोटो को ओपन कर लेना है। ओके, तो यहाँ पर मैंने एक फोटो फॉर एग्जांपल ओपन कर लिया। तो अभी इस फोटो के ऊपर अभी हम जो प्रीसेट सेव किया है उसी प्रीसेट को यहाँ पर ऐड करेंगे। तो उसके लिए आप लोगों को जाना होगा प्रीसेट वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर सेव प्रीसेट करके एक ऑटोमेटिक फाइल बन जाएगा। तो इसके ऊपर आना है आप लोगों को और जो प्रीसेट अभी आपने सेव किया वो उस प्रीसेट को आप यहाँ पर देख सकते हो सबसे नीचे जो मैंने अभी सेव किया वो यहाँ पर आ चुका है। तो इसके ऊपर मैं जब क्लिक करूँगा जस्ट एक ही क्लिक में आपका जो फोटो होगा वो अच्छे से एडिटिंग हो जाएगा, या फिर अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप थोड़ा बहुत एडजस्ट करके उसको मैनेज कर सकते हो और अपनी तरह से उसको एडिटिंग कर सकते हो, एक अच्छा सा लुक दे सकते हो। वेल गाइस, आशा करता हूँ आप लोग को ये जो सेकेंड टिप्स है वो भी बहुत ही बढ़िया लगा होगा। Okay so guys tips number three. So guys इसमें क्या होगा कि आपका जो Lightroom एप्लीकेशन है आप लोगों को पता है कि उसमें हिडन प्रीसेट भी होता है। सो गाइस जो Lightroom कंपनी, जो Adobe कंपनी होता है, वो जो Lightroom एप्लीकेशन है इसके अंदर ही आप लोगों को कुछ प्रीसेट हिडन में देता है और उसको आप लोगों को खुद ही अनलॉक करना पड़ता है। वो शायद किसी को पता नहीं होगा और जिन लोगों को पता है वो नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि हाँ यार हम लोग को पहले से ही पता था। वेल गाइस आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि वो जो हिडन प्रीसेट है उसको आप कैसे अनलॉक कर सकते हो आप लोगों के यूज़ के लिए। सो गाइस सबसे पहले आप लोग को जाना होगा जो प्रीसेट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर जाना है एंड यहाँ पर थ्री डॉट है, यहाँ पर आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना है एंड मैनेज प्रीसेट के ऊपर क्लिक करना है। सो यहाँ पर मैं मैनेज प्रीसेट के ऊपर जब क्लिक करूँगा सो यहाँ पर जितने भी प्रीसेट यहाँ पर शो कर रहा था वो सभी यहाँ पर अनलॉक है, लेकिन यहाँ पर चार प्रीसेट है जो कि अनलॉक नहीं है। ये एक फोल्डर की तरह है, इसके अंदर दस या फिर पाँच या फिर तीन इस तरीके से बहुत सारा प्रीसेट होता है और जिनको आप बहुत ही अच्छे तरीके से जस्ट एक ही क्लिक में यूज़ कर सकते हो। सो गाइस अभी क्या करना है, अभी इसको जस्ट इस तरीके से क्लिक करके इसको एनेबल कर देना है। तो ये जो जितने भी प्रीसेट था वहाँ पर प्रीसेट सेक्शन में उसी तरीके का ये भी आप लोगों के सामने शो कर दिया जाएगा और इसको आप फ्यूचर में आपकी जो photo editing है उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। सो गाइस ये जो ट्रिक है मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, इसलिए मैंने ये जो 5 Tips है इसके अंदर मैंने इसको भी ऐड कर दिया। Okay so guys tips number four, add XMP preset very quickly. So guys XMP preset इससे पहले हम लोग जब ऐड करते थे Lightroom एप्लीकेशन में तो उसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता था और बहुत ही अंदर जाकर उसको ऐड करना पड़ता था। उसके बाद कोई कोई प्रीसेट ऐड होता था, उसके बाद कोई कोई प्रीसेट ऐड नहीं भी होता था, तो बहुत ही दिक्कत होता था। तो अभी क्या होगा कि अगर आपने कोई भी एक्सटर्नल जो एक्सएमपी प्रीसेट होता है उसको आपने डाउनलोड कर लिया, उसके बाद किसी भी फोल्डर के अंदर वो है तो कभी कभी क्या होता है कि ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है। अभी का जो नया वर्जन है उसमें ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है प्रीसेट में, या फिर अगर ऑटोमेटिकली ऐड भी नहीं होता तो उसको आप मैनुअली कैसे ऐड कर सकते हो। सो गाइस उसके लिए आप लोगों को जाना होगा, जो प्रीसेट वाला ऑप्शन है उसके ऊपर जाना है, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर इंपोर्ट प्रीसेट्स लिखा हुआ है तो इसके ऊपर आप लोगों को जस्ट क्लिक करना है एंड जिस फोल्डर में आपका जो प्रीसेट है उस फोल्डर को यहाँ पर ओपन कर लेना है। इंटरनल मेमोरी है या फिर जो एक्सटर्नल मेमोरी में, जहाँ पर भी आप लोग को ओपन करना है उसके बाद एक एक करके जितने भी एक्सएमएल प्रीसेट उसको इस, इस तरीके से आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को ऊपर सिलेक्ट वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर जस्ट क्लिक कर देना है तो आपका जो एक्सएमपी प्रीसेट होगा वो आपका जो Lightroom का जो प्रीसेट सेक्शन है वहाँ पर ऐड हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पर देख सकते हो नीचे सबसे नीचे मैंने अभी 10 प्रीसेट ऐड किया, 10 एक्सएमपी प्रीसेट ऐड किया। सो गाइस फर्क नहीं पड़ता कि कौन सा फोल्डर में है आपका ये एक्सएमपी प्रीसेट, आपका जो डिवाइस का फोल्डर है वो कौन सा फोल्डर में है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप लोगों को जस्ट यहाँ पर आके आप लोगों को मैनुअली ऐड करना होगा और बहुत ही क्विकली ऐड हो जाता है। इससे पहले हम जब ऐड करते थे तो बहुत ही टाइम लगता था, बहुत ही दिक्कत होता था और कोई प्रीसेट आता था या फिर कोई प्रीसेट नहीं भी आता था, शो भी नहीं करता था, तो बहुत ही टाइम लगता और बहुत ही एकदम घटिया वाला काम था वो। सो आई थिंक ये जो स्मार्ट वाला वो है बहुत ही पसंद है आप लोगों को। तो नीचे कमेंट करके बताना कि आप लोगों को ये ट्रिक पहले से ही पता था या फिर मैंने आप लोगों को बताया। सो, जरूर कमेंट करके बताना। ओके सो गाइस हमारा जो लास्ट एंड फाइनल टिप्स है वो है कि how to add your own custom logo. Guys सबसे पहले हम लोग क्या करते थे, Lightroom में फोटो को रिटचिंग करने के बाद, कलर ग्रेडिंग करने के बाद, सेव करने के बाद जो हमारा लोगो होता था उसको हम पिक्सार्ट में या फिर पिक्सलैब ऐप में जाके ऐड करते थे। अभी क्या होगा, आपका जो छोटा सा पीएनजी है, जो ग्राफिक है जो आपने बनाया है उसको आप Lightroom एप्लीकेशन से भी ऐड कर सकते हो। गाइस ये बहुत ही ऑसम ट्रिक है, ये शायद ही किसी को पता होगा। सो गाइस कैसे ऐड करोगे, सबसे पहले क्या होता था कि यहाँ पर एक ऑप्शन था आपका कॉपीराइट वहाँ पर ऐड करने की, आ, सी करके उसके बाद आप कुछ भी लिख सकते थे, आपका जो नाम है या फिर आपका जो चैनल का नाम है वो आप वहाँ पर लिख सकते थे। एंड जो भी फोटो आप सेव करते थे Lightroom से वो नीचे या फिर जहाँ पर आप ऐड करते थे वहाँ पर वो ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता था। गाइज अभी क्या होगा, अभी आपका जो छोटा सा ग्राफिक है, जो आपका छोटा सा लोगो है उसको आप ऐड कर सकते हो। आपका जो पिक्चर क्वालिटी खत्म होने का जो खतरा है वो अभी नहीं रहेगा। आपका जो पिक्चर होगा वो क्वालिटी डैमेज नहीं होगा, जैसा पिक्चर आप यहाँ पर यहाँ से सेव करोगे वैसा ही रहेगा। इससे पहले हम लोग Lightroom से सेव करने के बाद जाते थे पिक्सलैब में या फिर पिक्सार्ट में, वहाँ पर थोड़ा बहुत पिक्चर क्वालिटी डैमेज होता ही था, ठीक है। लेकिन अभी Lightroom से आप सेव करोगे और Lightroom में ही वही आपका जो कस्टम लोगो है उसको आप ऐड करोगे तो आपका जो क्वालिटी है वो लॉस नहीं होगा। सो गाइस कैसे ऐड करना है वो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। उसके लिए आप लोगों को जाना होगा शेयर वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर एंड सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर जो वाटर मार्क है यहाँ पर देख सकते हो इंक्लूड वाटर मार्क लिखा हुआ है, इसको आप लोगों को जस्ट एनेबल्ड करना है। एंड नीचे कस्टमाइज लिखा हुआ है तो इसके ऊपर आप लोगों को जाना है। एंड यहाँ पर टेक्स्ट एंड ग्राफिक, टेक्स्ट देखो ये सबसे पहले था सी, उसके बाद आपका जो चैनल का नाम है या फिर आपका नाम है वो यहाँ पर आप डालते थे, उसके बाद आपका जो फोटो है वो पर ही ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता था। तो अभी क्या होगा, अभी आपको लोगों को जाना होगा ग्राफिक में एंड यहाँ पर ऐड फोटो का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आप लोगों को जाके आपका जो कस्टम जो लोगो है उसको अभी आप लोगों को यहाँ पर ऐड करना है और यहाँ पर आप अच्छे तरीके से साइज को इंक्रीज डिक्रीज या फिर ओपेसिटी को कम या फिर ज़्यादा, उसके बाद आप कौन सा साइड में इसको रखना चाहते हो या फिर ऊपर या फिर नीचे, आप जहाँ पर भी रखना चाहते हो, आपका लोगो जहाँ पर भी आप रखना चाहते हो वहाँ पर आप रख सकते हो और बहुत ही अच्छे तरीके से आप आपकी फ़ोटो को सेव कर सकते हो एंड आपका जो पिक्चर क्वालिटी है वो डैमेज नहीं होगा, वो लॉस नहीं होगा। सो गाइस ये जो ट्रिक है बहुत ही धांसू ट्रिक है, शायद ही किसी को पता होगा एंड किसी ने आप लोगों को शायद बताया होगा। गाइस शायद हो सकता है मैं ही पहली बार हूँ जो आप लोगों को ये जो ट्रिक है वो शेयर कर रहा हूँ, तो इसके लिए एक लाइक जरूर करना। सो गाइस यही था आज का जो टिप्स एंड ट्रिक्स वाला video and guys I think आप लोगों को ये जो वीडियो है बहुत ही बढ़िया लगा होगा, जितने भी टिप्स मैंने बताया वो भी बहुत ही बढ़िया लगा होगा। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना एंड नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो चलो यार मिलते हैं एक नए और ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।